अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Ice Cream की recipe लेकर आई हूं। दूध और milk powder से बनने वाली Ice Cream बहुत ही मज़ेदार की होती है। घर के बच्चे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आएगा अगर मेरी recipe को फॉलो करके आप इस तरह से Ice Cream बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही कम चीज़ों के साथ इस तरह से मज़ेदार का Ice Cream बनकर तैयार होता है। तो चलिए इस recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर एक बर्तन पर मैंने ले लिया एक लीटर फुल फैट मिल्क। इसे हम हल्का सा गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये हल्का सा गर्म हो जाएगा हमें यहाँ पर थोड़ा सा दूध निकाल देना है। मैंने पहले ही दूध को उबाल कर ठंडा कर लिया था, अब जो है मैंने इसे हल्का सा गर्म किया है। अब मैं यहाँ पर हमने जो दूध निकाला है उसमें मैं डाल देती हूँ milk powder. One by three cup के करीब मैंने लिया है milk powder. आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे क्योंकि हल्का गर्म दूध में milk powder अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है। अब हमें दूध को हाई मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पका लेना है। दूध को हम थोड़ा सा सुखा लेंगे, इससे क्या है ना Ice Cream खाने में ज़्यादा मज़ेदार का लगेगा। दूध का हमें रबड़ी नहीं बनाना है, बस हम इसे हल्का सा सुखा देंगे। तो यहाँ पर देखिए 10 मिनट के लिए हाई मीडियम फ्लेम पर मैंने लगातार चम्मच चलाते हुए इस तरह से पका लिया है। दूध की क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर हमने जो milk powder को मिलाकर रखा हुआ था ना नॉर्मल दूध पर, उसे हम यहाँ पर डाल देंगे और अच्छी तरह से हम इसे मिलाएंगे। इसी तरह से हाई मीडियम फ्लेम पर हम इसे और 10 मिनट के लिए पका लेंगे। बहुत ही मज़ेदार का Ice Cream बनकर तैयार होता है। इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि इसे बनाना कितना आसान है आप देख ही चुके हैं। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ वन बाई थ्री कप के करीब चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। Ice Cream ठंडा होने के बाद क्या ना उसका मीठापन ज़्यादा बढ़ जाता है, तो उस हिसाब से आप यहाँ पर चीनी ऐड कीजिएगा। चीनी के घुलने तक हम इसे पका लेंगे। तो यहाँ पर लीजिए अब जो है हमारा Ice Cream बनने के लिए दूध बिल्कुल बनकर तैयार है। इतना ही हम इसे गाढ़ा रखेंगे, इसे ज़्यादा हम नहीं सुखाएंगे क्योंकि आज मैं यहाँ पर रबड़ी वाला Ice Cream नहीं बना रही हूँ, दूध का चुस्की वाला Ice Cream बना रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। दूध को मैंने अच्छी तरह से ठंडा कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसे जमाना है। यहाँ पर मैंने ले लिया है कुल्फ़ी का माउल्ड। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ सभी दूध को। दूध ठंडा होने के बाद कितना गाढ़ा हो चुका है आप देख सकते हैं। इसका टेक्सचर देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना मज़ेदार का चुस्की बनकर तैयार होगा। बिल्कुल बचपन की याद दिला देगी ये Ice Cream. आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। घर पर अगर बच्चे हैं उनकी हर दिन की फरमाइश होगी इस तरह से Ice Cream बनाकर उन्हें खिलाएं। अब मैं इसका कैप लगा देती हूँ और स्टिक भी रख लूँगी और इसे हम छः से सात घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट के लिए रख लेंगे फ्रीज़र पर जमने के लिए। तो चलिए मैं मिलती हूँ नेक्स्ट डे पर। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Ice Cream बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसे निकाल देते हैं। तो डीमोल्ड करने के लिए एक बोल पर पानी ले लें। कुछ ही सेकंड के लिए आप इस तरह से डूब इसे डुबो कर इसमें रख लें और देखिए आपका Ice Cream किस तरह से इजीली निकल जाएगा। बहुत ही मज़ेदार का Ice Cream बनकर तैयार हुआ है। आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं, बहुत ही लाजवाब। इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।
आप चाहें तो इस तरह से भी खा सकते हैं या फिर अगर आप चाहें तो इस Ice Cream को थोड़ा सा सजा सकते हैं या फिर डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है चॉकलेट वर्मिसेली और साथ ही रेनबो वर्मिसेली मैंने लिया है। तो खासकर एक केक पर या फिर Ice Cream पर इस तरह से डेकोरेट किया जाता है इन दोनों को। तो इस तरह से मैंने Ice Cream को भी सजा लिया है। बहुत ही मज़ेदार का Ice Cream बनकर तैयार होता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Ice Cream की recipe आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई recipe के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।